बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान और deepika padukone स्टारर निर्देशक Siddharth Anand की स्पाई ड्रामा मूवी पठान साल 2023 की टॉप ग्रोसर फिल्म रही। इस फिल्म ने सफलता के कई रिकॉर्ड्स धराशायी किए थे। सुपरस्टार शाहरुख खान और deepika padukone स्टारर इस फिल्म की बम्पर सक्सेस के बाद से ही निर्देशक Siddharth Anand की इस ब्लॉकबस्टर मूवी के सीक्वल का ऐलान हो गया था। तभी से इस फिल्म के सीक्वल को लेकर खासा बज़ है। अब हाल ही में फिल्म से जुड़ी एक बेहद चौंकाने वाली जानकारी सामने आई है। सामने आ रही लेटेस्ट खबरों की माने तो निर्देशक Siddharth Anand यशराज फिल्म की स्पाई यूनिवर्स की अगली फिल्म pathaan 2 फीट का निर्देशन नहीं करेंगे। एंटरटेनमेंट न्यूज की दुनिया में सामने आई इस खबर से फैंस को शॉक लगा है। पीपिंगमून की एक रिपोर्ट की माने तो फिल्ममेकर्स pathaan 2 फीट के लिए किसी नए निर्देशक की तलाश में हैं। मिली जानकारी के मुताबिक शाहरुख खान और deepika padukone स्टारर इस ब्लॉकबस्टर मूवी के सीक्वल की तैयारियां जोरों पर हैं, मगर इस फिल्म के निर्देशन की जिम्मेदारी यशराज फिल्म्स Siddharth Anand को नहीं बल्कि किसी और नए निर्देशक को देंगे। इसकी क्या वजह है, आइए जानते हैं। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में कयास लगाए जा रहे हैं कि इस मूवी से निर्देशक Siddharth Anand की पिछली रिलीज मूवी फाइटर तो नहीं। इस फिल्म को भी यशराज फिल्म्स के बैनर तले ही बनाया गया था। ऋतिक रोशन और deepika padukone स्टारर इस फिल्म को भी दर्शकों ने हाथों हाथ लिया, मगर फिर ये मूवी वैसा कमाल नहीं कर सकी थी जैसा शाहरुख खान की pathaan 2 फीट ने किया। दोनों ही फिल्मों का निर्देशन Siddharth Anand ने किया था। तो कहीं फाइटर को मनमाफिक सफलता न मिलने की वजह से ही तो Siddharth Anand के हाथ से शाहरुख खान की पठान निकल गई। पीपिंगमून की खबर की माने तो इसकी वजह फिल्म मेकर आदित्य चोपड़ा का अपनी स्पाई यूनिवर्स की फिल्मों में निर्देशक न रिपीट करने का फैसला है। उन्होंने सलमान खान की टाइगर सीरीज की सभी फिल्मों को अलग-अलग निर्देशकों के जरिए फिल्माया था। ऐसा ही अब वो पठान और वॉर सीरीज के साथ भी करने की प्लानिंग में हैं। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।